तो 2024 का साल अलमुष्ट खतम होने वाला है लेकिन आप भी तुम लोगों में से काफी सारे नूब लोगों को माइनक्राफ्ट के बारे में कुछ पता ही नहीं है लेकिन डोंट परी आज मैं आपके लिए लेके आयों 2024 के बेस्ट माइनक्राफ्ट जिनको जानके आपको एकदम मज़ा आजाएगा जैसे की जब भी हम लोग माइनक्राफ्ट के अंदर बहुत ज़्यादा नीचे जाते हैं माइनिंग करने के लिए तो कभी कभी हमें ऐसी आवाज सुनाई देती है जी हां इन आवाजों को हम केव साउंड्स कहते हैं लेकिन यह भला साउंड्स आती कहां से हैं कुछ लोग का माना कि यह आवाज होती है के उसमें मरे बेन मॉब्स की और इवन कुछ लोग तो यह भी कहते हैं यह आवाज सीधा वॉइड से आती है लेकिन जैसे जैसे हम लोग यहाँ पर अंधेरी की तरफ बढ़ते हैं चाहिए हम लोग किसी विलेजर के घर में बैटे हो या फिर पानी के अंदर तैर रहो तब ही हमें यह आवाज सुनाई देती है और इसका मतलब यह है कि यह आवाज आती है सिर्फ 0% लाइट पर जहां पर बिल्कुल भी लाइट नहीं होती और बहुत जदा अंधेर होता है वहाँ पर ऐसी खतरनाग आवाज आती है यह ऐसा नहीं है जिसे मॉप्स उल्टे हो जाते हैं जी हाँ डिनर बोन के बारे में तो आप सबको पता ही होगा इसे बड़े बड़े मॉप्स उल्टे उल्टे हो जाते हैं सिवाई इन स्कुिड्स के जी हाँ इन स्कुिड्स पे डिनर बोन का कोई भी असर नहीं होता है य लेकिन इससे भी एक वीर्ड चीज दिखाता हूं मैं इस वर्ल्ड का नाम ही डिनर बुन रखने वाला हूं वह भाई यह पूरा वर्ल्ड यहां पर उल्टा जनरेट वाया है सब कुछ उल्टा फूल्टा ही दिख रहा है यार नहीं नहीं गाईस ऐसा कुछ भी नहीं होने वा पास खड़ा कर देते हैं तो यह आल्टी की तरह ही खड़ रहता है मतलब हिलता नहीं है और पॉर्टल की तरफ तो यह बिल्कुल भी नहीं जाता है लेकिन हमारे इस खदरनाग नैदर के अंदर काफी सारे फॉसील्स होते हैं जिनका आस तक कोई पता नहीं लगा पाया कि किसके फॉसील्स है कुछ फॉसील्स देखो ऐसे दिखते हैं और कुछ फॉसील्स यहां पर काफे ज्यादा बड़े होते हैं लेकिन अगर यह वाले दो तीन फॉसील्स को हम मिला देते हैं तो सामने के ऐससे स्ट्रक्चर जीगता है जो कि बिल्कुल एक स्टीफर जैसे किया को बार में पत चला है सच में मैं आपको सारी डेटेल बताऊंगा वैस् आजाता है और ऐसा सूट हम कुछ माइनक्राफ्ट के अंदर भी बना सकते हैं यह सई सुना आपने थोड़ा सा दिमाग चाहिए होगा मेरी तरह पहले आपको ऐसा लेदर आर्मर बना लेना और उसको हाँ रेड कलर करना है क्योंकि आयरेन मैं का सूट भी रेड कलर को होता है और अब हम यहाँ पर यूज करने वाने ने वाले आर्मर ट्रिम्स और यह देखो ज़र हम यहाँ पर याँ पर लेगिंगे यार बनंगे यार अव securities करना पड़ेगा आजकल Minecraft के अंदर यार बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है यहाँ पर कोई पंके वंके AC कुछ लगा ही नहीं रखा है लेकिन यह विलिजर इस तिना शान्ती से क्यूँ बैठा है ओहो इसके तो सिर पे पंका लगा हुआ है तो यह है Minecraft के अंदर बिल्कुल चलता फिरता एक पंका जिसको बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है वैसे यहाँ पर काफी सारे कमांड ब्लोक्स यूज़ होँगे जो कि मेरे को बिल्कुल भी समझ नहीं आता यार इसमें दिमा करा होता है लेकिन अगर आपका एक बार यह पंका बन गया ना तो यार दिखने में काफी ज़्यादा बढ़िया दिखता है और यह एकदम वर्किंग कंडिशन में मतलब यह चलता रहेगा और आप इसके नीचे मस जाके यार हवा कहा सकतो इस पंक्या की मस तरीके से वैसे तो यह घटिया से दिखने वाली स्पाइडर्स तो आपको हर जगह दिख जाती है लेकिन जैसे यहाँ पे माइनक्राफ्ट के अंदर रात होती है इन स्पाइडर्स के उपर अलग अलग पोशन इफेक्ट लग जाते है और कुछ-कुछ spiders बिल्कुल रात में गाइब हो जाती है, उन पे invisibility लग जाती है, जो कि यार दिखने में काफी ज़्यादा डरावनी सी होती है, यह आपके पीछे पड़ जाये तो बिल्कुल आपको भागे लिना चाहिए, और survival के अंदर आपको ऐसी एक spider दिखने के सिर्फ 1.5% chance है, मतलब यह हट से ज़्यादा ही rare होती है, सच बता हूं तो, और यह तो अच्छी बात है, इसके आँखे थोड़ी बहुत आपको दिख जाती है, नहीं तो पूरी यह गाइब होती है, आपको पता ही नहीं चलता भाई, कौन गुसंड मार रहा है, और वैसे तो अग अगर हम नेधर के अंदर जाते हैं, तो यहाँ पर अल्ड़ी काफी साज़ी rare चीज होती है, लेकिन ज़री strider को देखो, नहीं यह ज़्यादा rare नहीं है, कैसे रहेगा एक strider दूसरी strider पर बैठा हो, यह भी कुद ज़्यादा rare नहीं है, लेकिन ज़री इसको देखो, एक क सब कुछ दिखेगा आपको, हमारे पास Minecraft के अंदर तीन टाइप के एंविल्स होते हैं, सबसे पहला यह brand new वाला, दूसरा यह थोड़ा सा यूज कर आवा, और तीसरा एकदम broken वाला एंविल, लेकिन आपने यह white color वाला एंविल कभी नहीं देखा होगा, सच बता हूं तो बहुत जादा रेर होता है, तो देखो, जब भी Minecraft में हम एंविल को बहुत जादा यूज कर लेता है, और जैसी वो तूटने वाला होता है, तो एकदम white color में change हो के तूट जाता है, और जी हाँ, यह वही वाला white color वाला एंविल है, दिखने में तो खेर, यह simple सा ही है, नहीं से आप कुछ बना सकते हो, लेकिन यह बहुत जादा रेर होता है, अगर आपको यह अपने वर्ल्ड में कहीं देख जाए, तो समझ लेना सबसे रेर चीज मिल गई आपको, और अब चलते है, माइन क्राफ्ट के इन विलिजिस के अंदर, माइन क्राफ्ट की विलिजिस के अ जैसा ही दिखता है, यहां के घर भी माइन क्राफ्ट के विलिजिस जैसी होते हैं, और इनके विलिजिस के अंदर भी इस टाइप के वेल्स होते हैं, जो कि हमार माइन क्राफ्ट के विलिजिस के अंदर देखे जाते हैं, और माइन क्राफ्ट के अंदर उड़ने में कुछ कि माइनक्राफ के इलाइट्रा की माइन क्लॉती ऐसी जो कि आपको उड़ने में हेल्प करती है हमारे रियल लाइफ मुझी नहीं होता है हाँ ऐसा जरूर कहा जाता है कि पहले के टाइम पर जिनके ऐसे पंक होते देख और वह उड़ पाते थे लेकिन मैं आज की बात कर रहा ह आज हमारे से पंक नहीं निकले वे जिसके मदद से उड़ पाए लेकिन हां ऐसी टेक्नोलोजी जरूर आ चुकी है यह इस टाइप के पैरे ग्लाइडर्स होते हैं और माइनक्राफ्ट की लाइटर जैसे दिखते हैं और इनकी मंदल से आप मस्त आसमान के सवारी कर सकते हो एंड जैसे मैंने वीडियो में स्टाइटिंग में बोला था बहुत जादा बड़ा सा मैं आपको लोगों के लिए गिववे करा रहा हूं वह एक शांदार ब्रैंड न्य स्टोरी डाल के स्पिन मैंच को मेंचिन कर देना आप गीववे में पार्टी सुपेट कर चुके हो एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट इंग जब तक गीववे के रिजल्ट नहीं आ जाता ना की प्लेंग गेमस और जदा बढ़ जाएंगे और भाइस आप गेमस के बारे में त पता चलेगा अगर आपको स्पिन मैंच पर कुछ भी समझ नहीं आता ना तो आप तुरंद इनके 24-7 कस्टमर सपोर्ट से जाके कोई भी हेल्प लिसकते हो सब्सक्राइब करने वाले को 100% तक वैलकम बोनस भी मिलेगा एंड मेक्शूर कमेंट वाले लिंक्स है आप जाके स जाएगा जैसे आप डैसर टेपल में तो जाते ही हो तो अंदर आपको यहां पे क्रीपर का सिर देख जाएगा या फिर आपको ईस वाले विलेजर को आपने देख आओगा इसके पिछो भी यार creeper का face लगा हुआ होता है एंड इवन Minecraft का logo धियान से देखो यहाँ पे भी creeper का face लगा हुआ है काफी famous बंदा यार यह तो Minecraft में speed run करना बहला किसको पसंद नहीं है सबको dream जो बनना है एंड जब हम Minecraft में speed run करते हैं आईरेन गोलम को बहुत जबा गंदा पिलते हैं लेकिन किसी ने ये सोचा क्यों हम आईरेन गोलम को उपर चड़के ही क्यों मारते हैं हाँ मतलब अगर हम 3 block height से मारेंगे तो इसको easily पेल सकते हैं और आईरेन गोलम हमें चूब भी नहीं पाएगा लेकिन हम भाई जमीन के अंदर भी तो जा सकते हैं 2-3 block कभी माल लो आपके पास block ही नहीं है और आईरेन गोलम आपके पीछे पड़ावा है तो simple 2-3 block नीचे खो दो और वहीं से आईरेन गोलम को बिलकुल खतम कर दो और यह वाले ट्रिक यार सारे बड़े मॉब्स पे काम करती है जैसे slime को इसमें इसली पेल सकते हो या फिर magma क्यूब को भी या फिर ravager को इसको भी इसली पेल सकते हो वार्डन माइन क्रफ्ट के सबसे ज़ादा powerful मॉब है इसमें तो कोई शक नहीं है ना इसके सामने कोई भी मॉब खड़ा कर दो एक सेकेंड में उसका काम खतम चाहिए वो तकड़ा सा iron golem हो या फिर snow golem सब पेले जाते इसके सामने लेकिन अभी भी एक ऐसा मॉब है जो वार्डन को इसली पेल सकता है और वो है यह शलकर नहीं मैं मचाक नहीं कर रहा हूँ गाइस जैसे इनकी फाइट स्टार्ट होईगी ना शलकर वार्डन को हवा में ही उचाल देगा अगर कुछ उपर ब्लॉक्स है तो वार्डन वहीं पे डेमेज लेता रहेगा लेकिन अगर वहां पे कोई भी ब्लॉक्स नहीं है तो विचारा वर्डन उड़ता ही जाएगा बैस सिदा आश्मान में पहुँच जाएगा यह फर्स्ट एप्रिल को एप्रिल फुल डे होता है और हर बारी माइनक्राफ्ट पेर्स को एकदम फूल बना देता है अगर आप इदर उदर घूमते हैं तो आपको दिखेगा काव बहुत ज़्यादा अजीव से दिख रही है सई उल्लू बनाता है यार माइनक्राफ्ट में हम लोग बहुत वरी मरता है ये गेम ही ऐसा यार हर जगा खत्रे है लेकिन सबसे ज़्यादा इस्टूपिड वे क्या होगा मरने का अगर आप बहुत ही ज़्यादा बड़े वाले नूपो तो आप सीधा जाके डिक डाउन करोगे नीचे लावा होएगा और आप सीधा खतम हो जाओगे कुछ लोग भदाओं क्या करते हैं सैपलिंग उगाते वकि उसके उपर ही खड़े हो जाते हैं जिससे भाई वो सफोकेट होएंगे डेमिज मिलेगा और खतम एंड एमेलजी वाले तो एकदम प्रो देना यार एंड कभी-कभी वो नैदर में चले जाते हैं एंड सब कुछ भूलकर एमेलजी करने का ट्राइब करते हैं और नीचे पॉस्ते भाई खता हूं एंड डेजर टेंपल वाला सब्सक्राइब करते हैं और यहां बना अपना शलकर का बेस अंदर आपका आर्बेट डालो चैस डालो बेट लगा तो वह आपकी मर्जी है अगर आपको छुपा रहे तो आप शंकर बॉक्स का भी यूज़ कर सकते हैं अब चलते सीधा नीचे एंड अब देखो जरा यहां से घंटा किसी को पता चलेगा कि वहां पे उपर कोई सीक्रेट बेस है है ना एकदम से मस्ट वाले सीक्रेट बेस है लेकिन हां अगर कोई यहां पर इलाइटर से फुल स्पीड में आगा ना तो अलग बात है भाई उसको पता चल जाएगा लेकिन क्या आपको पता है यही एक्सपी आपको मार भी सकती है जी हां जैसे आप जाके लावा में मर जाते हो या फिर उपर से कहीं कियर के सीधा टपक जाते हो ऐसी धीरी धीर अगर आप बहुत सारे एक्सपी कलेट करते रहोगे जैसे कि आपके एक्सपी 100 हो जाएगी औ और जाद आपने collect करी आपके XP 2000 हो गई और ऐसी धीरे धीरे करते हैं अगर आपके XP कुछ 23000 जितनी हो जाती है और फिर आप अगर थोड़ी सी और भी XP लेने का try करते हो तो सीधा आप यहां पे खतम हो जाते हो यह कुछ तो तकड़ा सा Minecraft का ही game का glitch है लेकिन डरो मत यार इतनी ज़्यादा XP लेनस वो भी survival में next to impossible है Dinnerbone and Grum, Minecraft के ऐसे name tags जो सारे mobs को उल्टा कर देते हैं लेकिन क्या आपको पता है हम किसी जगा को भी इस तरीके से उल्टा पुल्टा कर सकते हैं और जो भी इसको देखे का भाई उसका तो पुरा दिमाग ही घूम जाएगा इसके लिए सबसे पहले आपको बहुत ज़्यादा उपर जाना पड़ेगा यहाँ पर आपको भाई उल्टी डर्ट लगा नहीं कुछ इस तरीकी से और साइड में यहाँ पर मैं उल्टी फेंज भी लगा देता हूँ और क्यों न सजावट के लिए यहाँ पर नकली पेट लगा देता है किसी को पता नहीं चलने वाला अब आपको यहाँ पर कोई माप डोना जो आपको सबस्चा जादा फेवरिट हो और उसको उपर बांद के ले जाना है और फेंस पर लटका देना है ओ भाई यह तो अभी बहुत जाद ही अजीब लग रहा है लेकिन जैसे मैं यहाँ पर डिनर बोन का नेम टैग लगा देता हूँ एकदम से यह जगा रियल लगने लग जाती है भाई बहुत ही अजीब लग रहा यार यह और क्यों न यहाँ पर कुछ ब्लू कलर के बॉक्स लगा देते हैं ताकि ऐसा लगे भाई यहाँ पर पानी भी उपर हवा में तेर रहा है और अब जो भाई इस चीज को देखेगा न वो देखते रहा जागा बहुत ही जादा confusing सा scene है इवन आप ऐसा villager के साथ भी कर सकते हो या फिर कोई और mob ले जाओ उसको भी ऐसा लटका सकते हो उपर वैसे तो Minecraft की inventory space बहुत ज़्यादा बड़ी होती है लेकिन कुछ देर हम खेलते तो भाई पूरी भढ़ जाती है यह लेकिन क्या आपने कभी सोच है कि आप inventory को कितना जादा बढ़ सकते हैं यह तो आपको पता ही होगा कि हर item को हम 64 stack बना सकते हैं और पूरा inventory को इससे मस तरीके से बढ़ सकते हैं लेकिन बस इतने से क्या ही होगा हम बनाने वाले हैं यहाँ पर बहुत सारे shulker boxes और इनके अंदर भर भर के diamonds ढूसेंगे अब सारी inventory में डाल दो और यहां पर कुछ जादे यहां पर समान हो चुका है और यहां पर एक एंडर चैस्ट भी बना लेते हैं और इसके अंदर भी हम बहुत सारा समान भरने वाल है मतलब चलते फीरते घदे के साथ हम एक लाग स्ट आइटम इसली स्टोर कर सकते हैं और सोचो जरा यह घदा हमारा लावा में गिर जाए हमारे साथ पूरी जिंदकी की मेहनत कराब हुजाए यार ऐसे तो आपने बड़े-बड़े माइनक्राफ्ट के घर देखेंगे बहुती सांदर और महंगे-महंगे वाले घर भी आपने जरू देखेंगे जिनको बनाने में भाई बहुत ज़्यादे महनत और बहुत सारा समान लगता है यार लेकिन आज हम माइनक्राफ्ट का सबसे ज़्यादा छोटू घर बनाते हैं न ओके सबसे पहले मैं यार पे कोई मस्सी जगा डून लेता हूँ और इसमें आपको यार बहुत ज़्यादा कम समान चाहिए होगा बैस इस तरीके से यार ट्रैपडोर लगा देते हैं क्या होना चाहिए एक क्राफ्टिंग टेपल लागा देते हैं यहां पर मस्स फरनेश लगा देते हैं एक चस्ट भी यहां पर जरूर चाहिए होगा और उपर सोने के लिए यार बैड लगाते हैं और लेडर से चड़ जाएंगी सीधा यहां पर वा भाई अपना मस छूटू सा घर तैर भी हो चुका है एक मिनटर को जो रहा है यहां पर बहुत जाद अंदेरा है रोश्णी भी कर देते हैं अब इसमें आप सारे काम कर सकते हैं माइनक्राफ्ट के कोज भी स्टोर कर सकते है चेश्ट में और रात को ईवन उपर जाके मासो भी सकते हैं खुले आसमान में बैस जब सुबह उठोंगे ना भाई धियान से उठना क्योंकि आसपास कोई क्रीपर भी घुम सकता है डॉल्फिन आपको बहुत जदा अमीर बना सकती है जियां मैं मैं मजाक नहीं कर रहा हू देखो डॉल्फिन माइनकरफ में काफी जदा प्यारी ची होती है जब भी हम पानी के अंदर जाते हमेरे आगी पीची गुमती है और हमें स्पीड भी दे देती है लेकिन हम उसको क्या देते हैं कुछ भी नहीं इसलिए जब भी पानी में जाओ और आपको आसपास वैल पेड लगाना यार काफी जदा अची बात होती है इससे काफी जदा हरियाली बढ़ जाती है और एकदम मज़े आ जाता है लेकिन माइनकरफ में पेड ऐसे उल्टे पूल्टे भी उख जाते हैं जो कि दिखिने में काफी जदा अजीब लगते हैं खासकर अगर यह पेड आपको छोटे ही हो गेंगे और इस तरीके से आप अपने घर के साइड में पर्फेक्ट पेड लगा सकते हो और हरियाली के मज़े ले सकते हो जब भी हम लोग माइनकरफ के स्नूव वाले बायों में जाते हैं जहां भाई बहुत सारी बरफ बरफ गिड़ती है और एक पेड़ जाते हैं और आप चलते हैं माइनकरफ के इस विलेज में जाते हैं और बहुत सारे प्यारे प्यारे ऐसे विलेजर पाए जाते हैं और वैसे तो विलेजर हमारे काफी ज़्यादा है लेकिन जैसे हम इनसे ट्रेड करने जाते हैं इनको मजा चकाने के लिए आप एक दंपतागडी चीज कर सकते हो बहुत ही ज्यादा खतर नाक है पहले ही बता रहा हूँ तो ऐसे आपको चुप चाप से एक विलेजर को चुकी है और यह मद्दू मक्षी बहुत जाजा गंदा काटी है रात को सोने जातों तब इसका काटा चुपता रहता है इन लोगों की मेरे को कमजोरी पता है फूल यह यह फूलों को जादी पसंद करती है चपक्य बैट जाती उपर आप देखो मेरी निंजा टेक्निक मैं करना पड़ेगा चलो आज हो यहां पर हम चलते सीथा स्नूव वाली बायूम में और यह देखो मैंने एक दम तकड़ी टॉर्चर मसीन बनाई है बहुत दिमाग लगाना पड़ा मिरे को यहां पर इस मशीन में हमें रावेजर को यहां खड़ा करना पड़ता है और अब मैं में बिल्कुल भी मत भूलना रजिस्टर ना ओन स्पिन मैच लिंक मैंने कमें पिन करी दिया है और इसी के साथ यह वाली वीडियो को मैं यहीं पर एंड करता हूं लेकिन आपको एक बहुत ज्यादा फणी वाली माइनक्राफ्ट की वीडियो देखनी है तो इस वीडियो को